Hello everyone, myself Madhu Yadav और लेकर के आए हैं, अ, कुछ important question, uh, related to biology. Chapter है न्यूट्रिशन, लाइफ प्रोसेस का पार्ट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। न्यूट्रिशन बेसिकली होता क्या है और इसके अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है। तो न्यूट्रिशन का मतलब होता है इनटेक ऑफ फूड, उसके अलावा उसको डाइजेस्ट करना, एसिमिलेट करना, ये सब काम न्यूट्रिशन के अंदर आता है। फिर न्यूट्रिशन के टाइप्स भी आएंगे, मोड ऑफ न्यूट्रिशन, तो वो ऑटोट्रॉफिक, हेट्रोट्रॉफिक। फिर ऑटोट्रॉफिक यानी कि प्लांट से रिलेटेड पढ़ना है, हेट्रोट्रॉफिक यानी कि एनिमल से रिलेटेड पढ़ना है। कहाँ कौन सा प्रोसेस होता है, ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कस करते हैं। तो, अ, what are the what are the raw material required for photosynthesis? Photosynthesis के लिए कौन से रॉ मटेरियल? ऑब्वियसली बात है, फोटोसिंथेसिस की अगर इक्वेशन की बात करें तो इक्वेशन क्या होती है, six C O two plus twelve H two O, और ये मिलकर के क्या बनाते हैं, क्लोरोफिल और सनलाइट की प्रेजेंट में C six H twelve O six, और साथ में निकलती है सिक्स ऑक्सीजन और साथ में सिक्स एच टू। तो यहाँ पर अगर बात करें तो रॉ मटेरियल वही होंगे ना जिन्हें प्रोडक्ट में चेंज कर रहे हैं। तो रॉ मटेरियल क्या हो गए, सी ओ टू और वाटर। और सी ओ टू कहाँ से मिलती है, स्टोमेटा के थ्रू मिलेगी, एटमॉस्फेयर से, और वाटर कहाँ से, सोइल से मिलेगा। आ, रूट हेयर एब्जॉर्ब करेंगे, जाइलम ट्रांसपोर्ट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how do the guard cell regulate the opening and closing of stomatal pore. अगर गार्ड सेल की बात करें तो गार्ड सेल जो है वो बीन शेप की होती है, इस तरीके से। ये जो है स्टोमेटल पोर है, ये गार्ड सेल है। अब गार्ड सेल में जैसे ही पानी एंटर होता है, वाटर एंटर होता है, तो ये क्या हो जाती है, टर्जिड। टर्जिड होने से ओपन हो जाएगा, स्वेल होने से ओपन हो जाएगा इसका पोर, और जैसे ही वाटर वेपर फॉर्म में बाहर निकल जाता है तो ये क्या हो जाती है, श्रिंक हो जाती है और वो क्लोज हो जाएगा। तो ये ओपन स्टोमेटा और ये क्लोज स्टोमेटा, इस तरीके से हमें यहाँ पर शो करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्वेशन ऑफ फोटोसिंथेसिस, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, अभी अभी मैंने बताया था six C O two twelve H two, sunlight लिखना है, क्लोरोफिल। या फिर ये क्वेश्चन कुछ इस फॉर्म में भी आ सकता है कि यहाँ पर सनलाइट और क्लोरोफिल की जगह ऐसे दे दिया जाए, ए और बी। ए क्या है, बी क्या है, पहचानना है आपको इक्वेशन में। तो ए क्या हो जाएगा, सनलाइट, बी क्या हो जाएगा, क्लोरोफिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है how bread mould and mushroom obtain their food. Bread mould या मशरूम की बात करें तो ये डेड एंड डिके मटेरियल से सेप्रोट्रोफिक होते हैं। ये क्या होते हैं, सेप्रोट्रोफिक। तो ये डायरेक्टली क्या करते हैं, न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करते हैं। ओके, न्यूट्रिएंट को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। और they feed on dead and decay matter.
नेक्स्ट क्वेश्चन है define saprotrophic and parasitic mode. Saprotrophic की बात करें तो अभी जो मैंने मशरूम बताया था वो इसका एग्जाम्पल है। पैरासाइट की अगर बात करें तो पैरासाइट का मतलब होता है अगर दो ऑर्गेनिज्म, कोई ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे से क्या ले रहा है, बेनिफिट ले रहा है और उसको क्या कर रहा है, हार्म कर रहा है ना, यानी कि प्लस माइनस इंटरेक्शन हो गया। खुद तो क्या कर रहा है, फायदे में है, बेनिफिट है और दूसरे को नुकसान दे रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, पैरासिटिक, अ, मोड हो जाता है। जैसे फीमेल मस्कीटो की बात करें, है ना, तो ये क्या होते हैं, पैरासाइट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the site of photosynthesis. Site, photosynthesis की साइट क्या होती है? तो लीफ, ये इस तरीके से लीफ, ये स्टोमेटा, यहाँ पर क्या होता है, मेसोफिल टिश्यू, यहाँ पर जाइलम फ्लोएम और यहाँ पर इसकी लोअर एपिडर्मिस, यहाँ पर भी स्टोमेटा बनाते हैं, यहाँ पर स्पॉन्जी टिश्यू। तो यहाँ पर क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट। क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही क्या होता है, कौन सी सेल में, मेसोफिल सेल में सबसे ज्यादा होता है ना, बाकी गार्ड सेल में भी मिलता है क्लोरोप्लास्ट, तो, तो मेसोफिल में भी सब, सबसे ज्यादा होता है, अबेंडेंट, अ, मिलता है ये क्लोरोप्लास्ट, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, फोटोसिंथेसिस होगा। Name the green, uh, green dot in some cell observed by student when cross section of a leaf observed by student under a microscope. कुछ क्या दिखी उसको, ग्रीन डॉट दिखी, और वो क्या होंगे, क्लोरोप्लास्ट ही होंगे ना, क्या होंगे, क्लोरोप्लास्ट होंगे। एचसीएल का क्या रोल है स्टमक के अंदर, तो एक तो बैक्टीरिया को किल करता है खाने के साथ अगर कुछ आ रहे हैं, और जो इनएक्टिव एंजाइम्स होता है लाइक पेप्सिनोजन, प्रोरेनिन, उनको एक्टिव करने का काम करेगा। What is the function of digestive enzyme? Digestive enzyme नाम से पता चल रहा है ना, एंजाइम है, डाइजेस्टिव है, तो डाइजेशन करेंगे यानी कि कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपलर फॉर्म में चेंज करेंगे ताकि बॉडी सेल्स उसे क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर सके। How is the small intestine design to absorb digested food? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपने देखा होगा मैक्सिमम जो डाइजेशन है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, क्यों? क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होते हैं, फिंगर शेप विलाई होते हैं, तो ये एब्जॉर्प्शन एरिया इंक्रीज कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इमल्सिफिकेशन क्या होता है? इमल्सिफिकेशन होता है फेट का। बड़े-बड़े फैट ग्लोब्यूल्स को क्या करना पड़ता है, पहले छोटे-छोटे ग्लोब्यूल्स में चेंज करना पड़ता है ताकि लाइपेज एंजाइम उस पर क्या कर सके, रिएक्शन शो कर सके, उसी को क्या बोलते हैं, emulsification. What is the role of mucus in stomach? अब एचसीएल मैंने बताया था बहुत ज्यादा एसिडिक होता है, है ना, तो एचसीएल अगर सिक्रीट हो रहा है तो स्टमक क्या हो जाएगा, बेचारे को नुकसान पहुंचेगा, हार्म हो जाएगा। तो क्या होगा, उसको कौन प्रोटेक्ट करेगा, म्यूकस। कौन प्रोटेक्ट करेगा, म्यूकस। कोटिंग बनाता है पूरी, तो उसे प्रोटेक्ट करता है किसके एक्शन से, एचसीएल और एंजाइम के एक्शन से। Mention the end product of fat, protein and carbohydrate. Fat टूटता है तो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल बनता है, प्रोटीन से अमाइनो एसिड्स बनते हैं, कार्बोहाइड्रेट से क्या बनेंगे, ग्लूकोज। ठीक है, क्या बनेगा, ग्लूकोज बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोटोसिंथेसिस की स्टेप्स लिखनी है तो फोटोसिंथेसिस की सबसे पहले स्टेप है क्लोरोफिल क्या होता है, एक्साइट होगा। क्लोरोफिल क्या होगा, एक्साइट होगा। और क्लोरोफिल एक्साइट होकर के, एनर्जी जो है वो ए, मतलब एक, हाई लोअर क्लास से हायर क्लास की तरफ चला जाएगा। इस तरीके से क्लोरोफिल क्या होगा, एक्साइट होगा। The, the process by which green plant make their own food, उसको क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। मैकेनिज्म क्या हो जाएगा, absorption of light by chlorophyll. अब लाइट जो उसने ली है उसको क्या करना है, कन्वर्ट करना है। कौन सी लाइट में, सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में, और साथ ही साथ क्या करना है, एच टू ओ का फोटोलाइसिस। क्या करना है, एच टू ओ का फोटोलाइसिस करना है। और एक लास्ट प्रोसेस होता है जो है सी ओ टू को किसमें चेंज करना, ग्लूकोज में चेंज करना। तो सी ओ टू का क्या होता है, रिडक्शन। क्या होता है, रिडक्शन होता है। अमीबा के अंदर अगर बात करें किस तरीके से हम समझाएँगे या how amoeba obtain its food, तो अमीबा क्या करता है, अपनी बॉडी को किसमें चेंज कर लेता है, अपनी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को स्यूडोपोडिया में, फूड को एंटर कर लेता है, फूड वैक्यूल बन गई, इसको डाइजेस्ट करेगा, पार्ट सेल के अंदर चला जाएगा, बाकी को वो एब्जॉर्ब्ड कर देगा। नेक्स्ट है, आ, डाइजेशन प्रोसेस को समझाना है बक्कल कैविटी, स्टमक, इंटेस्टाइन में। तो यहीं पर मेजरली जो है डाइजेशन होता है, यहीं पर होता है। बक्कल कैविटी में बात करें तो बक्कल कैविटी के अंदर डाइजेशन होता है स्टार्च का। किसका डाइजेशन होता है बक्कल कैविटी में? स्टार्च का होता है, जिसे सिंपल शुगर में चेंज किया जाता है। फिर अगर बात करें स्टमक में, तो स्टमक में होता है प्रोटीन का, है ना, पार्शियली डाइजेशन, और स्मॉल इंटेस्टाइन में जो फाइनल डाइजेशन है वो हो जाएगा। तो इस तरीके से कौन कौन होगा, बक्कल कैविटी में होगा सलाइवरी एमाइलेज, स्टमक में होगा गैस्ट्रिक जूस, जो पेप्सिनोजन को पेप्सिन में चेंज करेगा। फिर पेप्सिन किसमें चेंज, पेप्सिन किसको तोड़ेगा, प्रोटीन को क्या करेगा, डाइजेस्ट करेगा। स्मॉल इंटेस्टाइन में काफी सारा होता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन कौन आएगा, लिवर से आएगा बाइल जूस। कौन आएगा लिवर से? बाइल जूस आएगा, और वहीं से पेंक्रियास से क्या आएगा, पैंक्रिएटिक जूस। बाइल जूस में बाइल सॉल्ट होते हैं जो क्या करेंगे, फैट का इमल्सिफिकेशन, और बाकी ट्रिप्सिन, लाइपेज और पैंक्रिएटिक अमाइलेज वो पेंक्रियाज में होंगे। तो वो, आ, एक तरीके से किस किस को तोड़ेंगे, प्रोटीन को, intestinal enzyme, carbohydrate, emulsified fat को, ये सारा इंटेस्टाइन के अंदर हो जाएगा। फैट का इमल्सिफिकेशन कौन करेगा, बाइल सॉल्ट करेगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, like composition of gastric juice. Gastric juice कहाँ पर होता है, स्टमक में होता है। क्या क्या होगा इसमें, H C L, mucus, pepsin, ठीक है।
उसके अलावा लीवर, लीवर लार्जेस्ट ग्लैंड होती है और ये बाइल जूस सिक्रीट करती है। बाइल जूस के पास में बाइल सोल्ट होता है जो इमल्सिफिकेशन करता है फैट का। इसके पास कोई एंजाइम नहीं होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डायरेक्टली आता है, है ना, कि बाइल जूस के पास में कोई भी एंजाइम नहीं होता है, फिर भी वो किस तरीके से डाइजेशन में हेल्प करता है। तो पहले वो क्या करता है, फैट का इमल्सिफिकेशन, ताकि आगे जाकर के जो लाइपेज एंजाइम है वो उस पर क्या कर सके, रिएक्शन कर सके। रेक्टम क्या होता है, वो पार्ट लार्ज इंटेस्टाइन का सबसे लार्ज बड़ा पार्ट है, ये लास्ट वाला पार्ट होता है जो स्टोर करता है अनडाइजेस्टेड फूड को। स्फिंक्टर्स क्या होते हैं, ये जो पेरिस्टेलसिस मूवमेंट हो रहा है एलिमेंट्री कैनाल में, उसके दौरान क्या ना हो, आ, मतलब मूवमेंट के दौरान आगे ही जाए फूड, बैक फ्लो ना हो उसका, पीछे की तरफ ना जाए, तो उसको क्या करता है ये रेगुलेट करेगा। अगला क्वेश्चन है, एलिमेंट्री कैनाल के कुछ पार्ट होते हैं। तो सबसे पहले आता है माउथ। माउथ से एनस तक एलिमेंट्री कैनाल होती है। माउथ ओपन होता है बक्कल कैविटी में। किसमें ओपन होगा? बक्कल कैविटी में। और बक्कल कैविटी के बाद में आता है ईसोफेगस, ठीक है। ईसोफेगस के बाद में आता है स्टमक, स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन। इसी के साथ में यहाँ पर बीच में क्या होती है, ग्लैंड्स भी होंगे, है ना। तो ये कुछ इस तरीके से, ये है माउथ, और यहाँ पर कौन हो गई, सलाइवरी ग्लैंड्स। ये फेरिंग्स वाला पार्ट, और यहाँ से आ गया स्टमक, और स्टमक से यहाँ पर होता है आ, लिवर, और ये गॉल ब्लेडर, यहाँ से डक्ट आती है, और कॉमन डक्ट किसमें ओपन होती है, पैंक्रियाज के साथ में ड्यूडिनम में। किसमें हो जाएंगी, ड्यूडिनम में। ये पैंक्रियाज होता है स्टमक के नीचे। अगर इसकी बात करें स्मॉल इंटेस्टाइन की, तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन कुछ इस तरीके से होगी, और लार्ज इंटेस्टाइन इसके ऊपर, ये डायग्राम में अगर बनाए तो इस तरीके से, और ये हो गई स्मॉल इंटेस्टाइन। ये लार्ज इंटेस्टाइन की जिस पार्ट से जुड़ती है उसको बोलते हैं, उस पार्ट को क्या बोलेंगे, सीकम बोलेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके का एलिमेंट्री कैनाल का क्या है, डायग्राम है। Thank you.